तो यहां पर मैं आपको बताऊंगा क्यालकुलेशन से रिलेटिड कुछ ट्रिक्स जिनका यूज करके आप अपनी क्यालकुलेशन को बहुत फास्ट वे में कर सकते हैं और जो फर्स्ट ट्रिक में आपको बताने वाला हूँ वह रिलेटिड टू मल्टिप्लिकेशन तो फर्स्ट ट्रिक जो मल्टिप्लिकेशन से रिलेटिड है और यहां आप टू डिजिट की टू डिजिट नमबर से जब आप मल्टिप्लाई कराएंगे तो कैसे इस ट्रिक का यूज़ करके आप उसे fastest way में कर सकते हैं तो सी मैं आपको यहाँ पर एक example के थूरू बताता हूं से अगर आपको 23 x 42 यानि 23 की multiply 42 में करानी हो दोनों two digit के नंबर हैं तो किस तरह से कराएंगे तो first तो आप इस तरीके से लिख लिजे 23 और 42 को जहां multiply करानी है अब आप देखें first of all आपको क्या करना है 3 की 2 में इस तरह से multiply करानी है यानि इस तरह से जो arrow आप देख रहे हैं यहां तो 3 x 2 की multiply 6 आए और 6 को आप यहाँ पर लिख देंगे क्योंकि यहां पर आपको 3 place जो है फिल करने तो first place पे 6 आए अब उसके बाद आपको ए cross multiply करानी है किस तरह से 2 की 2 में कराएंगे और उसके plus कराएंगे 3 की 4 में multiply करागे तो यह आपने कराए और दोनों का यहाँ पर addition कितना है यहाँ पर 16 आया अब 16 जो है दो डिजिट का नमबर है लेकिन आपको यहाँ पर एक ही डिजिट फिल करना होगा तो उसके अंदर जो 1 को है यानि जो 10th place है वो carry forward कर देंगे आगे के लिए और 6 जो है वो हम यहाँ पर लिख देंगे तो 2 डिजिट का नमबर आए तो उसके अंदर हम क्या करते है जो 10th place है उसको carry forward कर देते हैं आगे के अब जो आप last multiply कराएंगे वो इस तरह से 2 की 4 में multiply कराएंगे इस तरह से तो 2 और 4 की multiply आए 8 और जो 1 आपने carry forward किया था वो यहाँ पर add करा दीजिए नमबर आगया 9 और 9 आप यहाँ पर लिख दीजिए तो 23 की multiply 42 में कराएंगे तो आपको क्या मिला 966 मिला एक और example से समझते हैं C आप मैं कोई बड़े नमबर ले लेता हूँ तो 56 की 87 से कराएंग C अगेन आप इस तरह से लिख देंगे अब आप 6 की 7 में multiply कराएंगे तो आपको क्या मिलेगा 42 लेकिन फिल आपको यहाँ पर एक ही डिजिट करना है 2 और 4 को आप क्या कर देंगे carry forward कर देंगे तो 2 यहाँ पर आपने fill कर दिया अब आप cross multiply कराएंगे जिस तरह से मैंने यहाँ पर आ जाएगा कितना है 83 प्लस 4 87 बट अगेन यहाँ पर टू डिजिट का नंबर आया है तो 7 आपको लिखना है और 8 को carry forward कर देंगे तो 7 आपने यहाँ लिख लिया अब 5 की 8 में कराएंगे 40 और जो 8 आपने carry forward किया था वो यहाँ पर आ गया तो नंबर आया 48 अब यहाँ पर टू डिजिट का नंबर है अब आप 4 को जाए carry forward आगे नहीं करेंगे क्योंकि यहाँ पर पूरा 48 आ जाएगा तो 3 प्लेस आप फिल करते हैं इस तरह से और लास्ट प्लेस में अगर टू डिजिट का नंबर भी आ जाए तो वह आप इस तरह से लिख देंगे और यहाँ पर सब्सक्राइब करने के बाद आपको और मोल ट्रिप्स और ट्रिक्स मिलेंगी थैंक यू